तो हेलो गाइज, आपका gambit senpai यूट्यूब में स्वागत है। एंड हाँ, आप सभी लोगों को हैप्पी न्यू ईयर। तो लास्ट टू थ्री वीक से मैं कम्युनिटी में देख रहा था, बहुत सारे लोग एपिक गेम स्टोर की मिस्ट्री गेम्स में open world and triple A games के बारे में ढूंढ रहे थे कि कौन सी ट्रिपल ए गेम्स आएंगी। सारी की सारी जो पंद्रह गेम्स आने वाली थी पंद्रह दिनों में, वहां पे सब आप सब लोग सोच रहे थे कि triple A open world games आएंगी, बट ऐसा नहीं हुआ। बहुत सारे लोग अभी निराश थे। मैं अपने कमेंट सेक्शन में देख रहा हूँ, बहुत सारे लोगों के कमेंट सेक्शन में देख रहा हूँ, रेडिट में देख रहा हूँ, तो बहुत सारे लोग चाहते थे। तो ये वाली वीडियो आपकी होगी जो अभी steam के ऊपर जो विंटर सेल चल रही है, हॉलीडे सेल चल रही है, open world games in sale के ऊपर हैं, जो भी आपको देखने को मिलेंगी। इसके अंदर आपको सारे के जो चैप्टर्स देखने को मिल जाएगा, Under थ्री हंड्रेड रुपीज़ की games, under five hundred, under one thousand, अब वन थाउजेंड के अंदर। तो हो सके तो आप वीडियो को आप पूरी देख सकते हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आएगी तो आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए पहली सेक्शन से बात कर लेते हैं जिसमें आपको मैं दिखाऊंगा Under थ्री हंड्रेड रुपीज़ की गेम्स। तो आपकी Under थ्री हंड्रेड रुपीज़ में सबसे पहली जो गेम है ये है आपकी witcher 3। I know आप लोगों को witcher 3 के बारे में पता होगा, बट बहुत सारे लोगों ने अभी तक इस गेम को नहीं खेली है। I don't know why, but मेरे से अभी भी लोग पूछते हैं कि witcher 3 लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। हाँ, अभी इसका एक नया अपडेट भी आया है जिसमें उन्होंने ग्राफिक्स अपडेट किए हैं थोड़े बहुत एंड जो भी है बहुत सारी चीज़ें ये लोग इन गेम, इस गेम के अंदर नहीं लेके आए हैं, नहीं लेके आए हैं। तो आप इस गेम को ज़रूर से खेलिएगा, मस्त है। इस, इस साल पे आप इसको ट्राई आउट कर सकते हो। इसके अंदर आपको दो वर्जन मिल जाएंगे, एक नॉर्मल एडिशन और एक कंप्लीट एडिशन। नॉर्मल एडिशन आपको वन सिक्सटी रुपीज़ का मिलेगा एंड कंप्लीट एडिशन आपको टू हंड्रेड रुपीज़ का मिलेगा। तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आप कंप्लीट एडिशन लेना, इसके अंदर आपको सारे डीएलसीज भी देखने को मिल जाएगा और आपको गेम तो मिलेगी ही, जो कि बढ़िया है। सिर्फ फोर्टी रुपीज़ में आपको कंप्लीट एडिशन देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट गेम की अगर मैं बात करूं और Under थ्री हंड्रेड रुपीज़ में ये सबसे बढ़िया डील है, मैं मेजॉरिटी ऑफ डील्स में ये रेकमेंड करता हूं। ये है आपकी बैटमैन कलेक्शन। बैटमैन कलेक्शन में आपको तीन गेम्स मिल जाती हैं और जो आपकी प्रीमियम गेम है आपकी बैटमैन आर्कम नाइट्स, उसका डीएलसी भी आपको देखने को मिल जाएगा, मिल जाएगा मतलब कि सीजन पास है वो। तो आपको इसके अंदर आपको मिल जाता है Batman Arkham Asylum, Batman Arkham City and Arkham Knights. ये तीनों गेम्स आपको देखने को मिलेगी only on two hundred two rupees में। ये गेम्स आपको दो सौ दो रुपये में तीनों गेम्स देखने को मिलेंगी। बहुत ही बढ़िया डील है और बैटमैन की गेम्स मैं तो बोलूंगा one of the best games में से होती हैं। तो या अगर आप लोगों को कोई सुपर हीरो गेम्स खेलनी थी तो ये गेम आपके लिए हो सकती है, ज़रूर से चेकआउट करना, बढ़िया गेम है। नेक्स्ट गेम की अगर मैं बात करूं, ये भी आपका दो गेम का बंडल है। ये है आपका मिडल अर्थ शैडो बंडल। ये दोनों जो बंडल्स हैं, इन दोनों बंडल के अंदर आप किसी में भी जाएंगे गलत नहीं होंगे। अगर आप लोगों ने Lord of the Rings movie देख रखी है तो आपको ये बंडल भी बहुत बढ़िया लगेगा। मिडल अर्थ शैडो बंडल का दोनों गेम्स है, इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा Shadow of War and Shadow of Mordor, दोनों के दोनों डीएलसीज भी आपको देखने को मिलेंगे। जो भी इनके एक्सपेंशन अपग्रेड पास है वो दोनों आप लोग इस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये जो आपको बंडल है आपको थ्री हंड्रेड रुपीज का देखने को मिलेगा एटी फाइव परसेंट ऑफ पे। तो ये बंडल भी बहुत अच्छा है, आप इन दोनों गेम्स को भी खेल सकते हैं। नेक्स्ट Under थ्री हंड्रेड रुपीज की गेम की बात करूं तो ये है आपकी Dying light. Dying light आपकी एक बहुत ही बढ़िया ज़ॉम्बी पार्कोर गेम है, ज़ॉम्बी सर्वाइवल गेम है ये एक तरीके से। अगर आप लोगों ने पार्कोर गेम्स खेलना पसंद है, अगर आप लोगों ने पार्कोर गेम्स नहीं ट्राई किए तो इससे आप ट्राई कर सकते हो। आपको बिल्डिंगों से छलांग मारनी है, इधर उधर जाना। इसका इसका सेकंड वर्जन भी आया हुआ है Dying light 2 करके, आ, वो थोड़ी महंगी है। अगर आप लोगों ने अभी तक Dying light 1 नहीं खेला है तो जरूर से आप Dying light 1 को ट्राई आउट कर सकते हो, बढ़िया गेम है। इसका भी मैं रिकमेंड करूँगा कि आप डेफिनेटिव एडिशन ले लेना, मेजोरिटी ऑफ चीजें आपको देखने को मिल जाएगा थ्री हंड्रेड रुपीज में। नेक्स्ट सेक्शन की बात करूं तो ये गेम्स आती हैं Under 500 रुपीज की, और Under 500 रुपीज में सबसे बढ़िया गेम की अगर मैं बात करूं स्काईरिम। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार ये तो बहुत ही पुरानी गेम है, यहाँ पे 2016 दिखा रहा है बट और भी थोड़ी सी पुरानी है ये, मेरे को डेट एकदम से याद नहीं आ रही है, बट हाँ ये कितनी बढ़िया गेम है मेरे को इसके बारे में बताने की जरूरत नहीं है। सब लोगों को मेजोरिटी में नाम तो पता होगा बट इसलिए नहीं खेलते क्योंकि पुरानी गेम बोल के। बट मैं बोलूंगा अगर आप लोगों ने अभी तक ये गेम नहीं ट्राई करी है जरूर से आप लोग ट्राई कर सकते हो। रिव्यूज ही आपको बता देते हैं कि ये ओवरवेलमिंगली पॉजिटिव है। इसके अंदर आपको बहुत सारे मॉड्स के सपोर्ट देखने को मिल जाएंगे, आप इसके अंदर मॉड डाल के भी खेल सकते हो जो कि बहुत ही ज़्यादा प्लस पॉइंट है इसके अंदर। ये गेम आपको मिलेगी फोर फिफ्टी रुपीज़ की सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ के साथ। इसका एक एनिवर्सरी एडिशन भी है बट आप उसकी तरफ ना भी जाएंगे तो इतना कोई फर्क नहीं पड़ेगा मेरे हिसाब से, तो आप बेस एडिशन भी ले सकते हो, स्पेशल एडिशन तो बढ़िया है। नेक्स्ट गेम की अगर मैं बात करूं तो ये है एक रेसिंग गेम। रेसिंग गेम में मैं बोलूंगा दी क्रू 2 एक one of the best racing games अभी के लिए मैं तो बोलूंगा कि बढ़िया है ये। ये गेम आपको मिलती है फाइव हंड्रेड रुपीज़ की एटी परसेंट ऑफ के अंदर। यूबीसॉफ्ट की गेम है, इसके अंदर बस मैं बोलूंगा एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि आपको इंटरनेट से कनेक्टेड रहना पड़ता है, ये एक प्रॉब्लम है। बट इसका, इसका जो गेम प्ले है मुझे वन ऑफ द बेस्ट इसलिए लगता है रेसिंग गेम्स के अंदर कि आप इसके अंदर बोट चला सकते हो, हेलीकॉप्टर चला सकते हो, हेलीकॉप्टर नहीं प्लेन चला सकते हो, कार चला सकते हो, बाइक चला सकते हो। इसके अंदर बहुत ही बड़ी लाइब्रेरी भी है, इनकी कार्स कलेक्शन भी है, तो आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हो। One of the best open world racing games मैं इसको मानूंगा आज की डेट में। और इससे भी बेहतर जो गेम मैं मानता हूँ अपने लिए, मतलब मेरे को बहुत ही ज्यादा पसंद है, यह है आपकी Forza horizon 4। मैंने इस गेम के अंदर बहुत ही ज्यादा आवर्स एंड आवर्स स्पेंड किए हैं, बहुत ही बढ़िया रेसिंग गेम्स है। इसकी वन ऑफ the मतलब सबसे बड़ी लार्जेस्ट लाइब्रेरी है, कलेक्शंस हैं कार्स की, आपको कोई सी भी कार चाहिए होगी मतलब मेजोरिटी में आपको देखने को हर ब्रांड के मिल जाएंगे। हाँ वैसे इंडियन गेम्स की नहीं, इंडियन कार्स की नहीं मिलती, मारुति वारुति नहीं है इसके अंदर, बट हाँ आपको देखने को मिल जाएगा। स्टैंडर्ड एडिशन है इसका फोर ट्वेंटी एट रुपीज़ का, अल्टीमेट एडिशन है eight fifty four, eight seventy four rupees का। मैं तो बोलूँगा कि अगर आपको सिर्फ ट्राई आउट करना है ये ओपन वर्ल्ड रेसिंग गेम्स को, फोर ट्वेंटी एट रुपीज़ में आप स्टैंडर्ड एडिशन देख सकते हो। डीलक्स एडिशन इतना कुछ खास मेरे को, मेरे को लगता नहीं है, या तो आप डायरेक्टली जाइएगा अल्टीमेट एडिशन में जो आपको पड़ेगा एट सेवेंटी फोर रुपीज़ का। तो येस, अगर आपको सिर्फ ट्राई आउट करना तो बेस एडिशन के साथ आप लोग जा सकते हो। Forza horizon 4 एक बढ़िया रेसिंग गेम है, आंखें बंद करके आप इस गेम को ट्राई आउट कर सकते हो। अगर मैं नेक्स्ट गेम की बात करूं, ये भी एक xbox की गेम है, ये है आपकी, अ, सी ऑफ थीव्स। ओपन वर्ल्ड की जगह मैं बोलूंगा ये ओपन सी गेम है। अ, ये अगर आप लोग अपने फ्रेंड के साथ कोई गेम को ट्राई आउट करना चाहते हो तो सी ऑफ थीव्स एक बहुत ही ज्यादा फन गेम है, इसके अंदर बहुत ही ज्यादा मजा आता है अगर आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ खेल रहे हो। ये गेम आपको पड़ रही है फोर फिफ्टी रुपीज की फिफ्टी परसेंट ऑफ के अंदर। अ, माइक्रोसॉफ्ट की गेम है ये, xbox की गेम है ये, इसके सर्वर्स भी बहुत अच्छे हैं, आ, कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। और पायरेट्स, अगर आपको कोई भी पायरेट थीम खेलना है कोई गेम में, अगर आपने सोचा है कि यार मैंने पायरेट्स ऑफ the Caribbean देख लिया, वन पीस आप लोग देख रहे हो, पायरेट की गेम खेलनी है, तो सी ऑफ थीव्स आप लोगों के लिए एक बढ़िया ओपन वर्ल्ड गेम हो सकती है, जो कि आपको एपिक गेम स्टोर के अंदर कभी भी free देखने को नहीं मिलेगी। नेक्स्ट गेम की बात करूं तो ये है आपकी डिनकम। डिनकम अभी वैसे तो फिलहाल के अर्ली एक्सेस गेम पे है, बट इतना भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आ, आप लोग जरूर से इसे चेकआउट कर सकते हो। फोर ट्वेंटी थ्री रुपीज का मिल रहा है ये अभी गेम ट्वेंटी परसेंट ऑफ के अंदर। डिनकम आपकी अगर मैं बोलूँ तो एनिमल क्रॉसिंग की गेम टाइप गेम है ये, एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ। एनिमल क्रॉसिंग आपका सिर्फ निंटेंडो स्विच के अंदर देखने को मिलेगा खेलने को, बट आप डिनकम पीसी में भी खेल सकते हो। आ, बहुत ही बढ़िया एक ये लाइफ सिम टाइप की गेम है, ये ओपन वर्ल्ड है, मतलब मैप इसका छोटा सा है, इतना भी बड़ा मैप नहीं है, छोटा सा मैप है, बट मैं बोलूंगा इसका गेम प्ले बहुत ही ज़्यादा चिल है। आप आराम से बैठ के अपना माइंड को ऑफ करके इस गेम को खेल सकते हो, बहुत ज़्यादा मज़ा आता है इस गेम के अंदर। तो ज़रूर से ट्राई आउट करना अगर आप लोगों को कोई farming sim, life sim type की गेम खेलनी थी तो। इसके अंदर आप कोऑप भी गेम खेल सकते हो। मैंने इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है, जो कि मुझे तो ये गेम बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है। नेक्स्ट गेम की बात करूँ, नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, अंडर वन थाउजेंड की गेम्स की बात करते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा बजट बढ़ चुका है और वन थाउजेंड की बात हो रही है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप लोग Gta 5 अगर नहीं खरीदे है, क्योंकि मेरे को पता है बहुत सारे लोग एपिक गेम से सोचते हैं कि वो Gta 5 दोबारा से free देंगे, जो कि मुझे तो बिल्कुल नहीं लगता है। बट हाँ, अगर आपको उम्मीद रखनी है कि free में आएगी तो आप लोग उम्मीद रख सकते हो। बट हाँ, अगर आपको Gta 5 अभी भी खेलना है, आप लोगों के पास नहीं है, तो आप लोग बाय कर सकते हो। steam में, एपिक गेम स्टोर के ऊपर आपको दोनों जगह में देखने को मिल जाएगा। ये आपका बेस एडिशन है Gta 5 का premium edition nine fifty two rupees के अंदर, जो कि आपको देखने को मिल रहा है। ये स्टैंडर्ड, ये आपका स्टैंडर्ड प्राइस है, तो आप लोग इसकी तरफ जा सकते हैं। नेक्स्ट गेम के ऊपर बात करूं तो ये है आपकी Rdr 2। वैसे ये वन थाउजेंड के ऊपर चले जाता है, फिफ्टी फाइव रुपीज ऊपर चले जाता है, बट मैं बोलूंगा कि ये अंडर वन थाउजेंड के अंदर लोग गिन सकते हो कि अगर आप यार पचपन रुपए एक्स्ट्रा मिला करके, हाँ इसको मैं इसके, इसके लिए मैं अंडर वन थाउजेंड के अंदर ही इसको डाल रहा हूँ। Rdr 2 की ऐसा, ऐसा कोई गेम प्ले ऐसा नहीं है कि ओ भाई गेम प्ले बहुत ही ज़्यादा नया है कुछ है, बट इसकी स्टोरी बहुत अच्छी है। स्टोरी के साथ आपको कोई ओपन वर्ल्ड स्टोरी वाली गेम चाहिए तो आप लोग इसके साथ जा सकते हो। ऑनलाइन मिशंस भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा, बट इसका ऑनलाइन इतना कुछ अपडेट ये लोग देते नहीं है जितना ये Gta 5 के अंदर स्पेंड करते हैं टाइम रॉकस्टार वाले। बट हाँ, अगर आपको कोई open world story rich game चाहिए तो आप लोग इसके साथ जा सकते हो। एंड आपकी जो नेक्स्ट दो गेम्स है ये मेरी फेवरेट सीरीज के अंदर आती है। पहली जो गेम है आपकी माफिया डेफिनेटिव एडिशन। ये गेम आपको देखने को मिलेगी सेवन सिक्सटी नाइन रुपीज की, सिक्सटी फाइव परसेंट ऑफ के अंदर आपको ये गेम देखने को मिलेगी। Mafia series one of the best series में मैं मानूंगा हिस्ट्री के हिसाब से, मतलब ऑब्वियसली कोई एक्यूरेट हिस्ट्री इसके अंदर नहीं देखने को मिलेगी, बट आपको माफिया गैंग वॉर्स देखने को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है तो ये game one of the best आपको लगेगी। मेरे को भी लगी थी तो आप लोगों को भी लग सकती है, ज़रूर से ट्राई आउट करना। और जो सेकंड गेम इसी के साथ जो मैं रिकमेंड कर रहा हूँ वो है आपकी माफिया 2।
माफिया टू तो मेरी माफिया वन से भी ज़्यादा फेवरेट गेम है, पता नहीं क्यों लोगों को माफिया वन ज़्यादा पसंद आती है, बट मेरे को माफिया टू ज़्यादा पसंद आई है। और ये आपको देखने को मिलेगी फाइव सिक्सटी रुपीज़ का। ये आपका डेफिनेटिव एडिशन है, इसके अंदर आपको माफिया टू का ओल्ड वर्जन जो ज़्यादा रीमास्टर्ड नहीं किया हुआ है और रीमास्टर्ड एडिशन दोनों गेम्स मिलेगा। तो अगर आपको क्लासिक एडिशन खेलना है तो क्लासिक खेल सकते हो, रीमास्टर्ड खेलना है तो आप रीमास्टर्ड खेल सकते हो। या तो आपको वन टू थ्री का पूरा बंडल चाहिए तो आप बंडल ट्रायोलॉजी भी ले सकते हो, जो कि आपको पड़ेगा one thousand three hundred and twenty rupees का। बट यहाँ पे सिर्फ मैं अंडर वन थाउजेंड की बात कर रहा हूँ, तो आप वन एंड टू में से कोई सी भी आप ले सकते हैं। एंड नेक्स्ट गेम की अगर मैं बात करूँ तो ये और भी ज़्यादा बड़ी गेम है इन साइज़ के हिसाब से। ये आपकी No Man's Sky. No Man's Sky आपकी एक ओपन वर्ल्ड नहीं, ओपन यूनिवर्स गेम है। आपका ये एक स्पेस गेम है। आप इसके अंदर आप किसी भी प्लैनेट के अंदर जाते हैं, अगर आपको वो प्लैनेट पसंद आया नहीं आया उससे कोई मतलब नहीं है, चले जाओ ऊपर स्पेस में और नया प्लैनेट के अंदर आप घुस जाओ। तो इसके अंदर बहुत सारे प्लैनेट्स हैं, आप किसी के अंदर भी जा सकते हो। ओपन यूनिवर्स गेम है ये, ओपन स्पेस पूरा का पूरा। तो अगर आपको कोई स्पेस गेम चाहिए जिसके अंदर आप उड़ सकते हो, स्पेस शटल चला सकते हो, तो ये one of the best games आपके लिए हो सकती है। इसको आप ऑनलाइन भी खेल सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ। ओपन वर्ल्ड गेम है, सब कुछ है, तो आप लोग इसको भी ट्राई आउट कर सकते हो। नाइन हंड्रेड रुपीज़ की मिल रही है फिफ्टी परसेंट ऑफ के अंदर, और यही जो प्राइस है इसकी हमेशा के लिए रहती है, इससे ज़्यादा कम ज़्यादा होती नहीं है। तो आप लोग इसी के साथ आप इसको अ, सोच समझ के चल सकते हो। बढ़िया प्राइसिंग है इस गेम की भी। एंड नेक्स्ट सेगमेंट के ऊपर चलते हैं जो कि आपकी है वन थाउजेंड से ऊपर की प्राइस की गेम्स, ठीक है। और वन थाउजेंड के ऊपर की प्राइस की गेम्स में अभी इस सेल में जो सबसे ज़्यादा कम प्राइस पे जो गेम गई है वो है आपकी Elden ring. Elden ring जो आपकी है थोड़ी महंगी तो गेम आई थी ढाई हज़ार रुपये की, but terms of recent games के अंदर बहुत ही ज़्यादा सस्ते गेम की, सस्ते प्राइस के अंदर ये आई थी ढाई हज़ार रुपये के अंदर। और इसके ऊपर अभी थर्टी परसेंट का और सेल चल रहा है जो कि आपको ये पड़ेगी सेवनटीन फिफ्टी रुपीज़ के अंदर। और ये one of the best games आप लोगों को पता ही होगा, steam के game of the year edition के अंदर ये जो नॉमिनेट हुआ है, मैंने इसको game of the year edition में, मतलब गेम ऑफ द ईयर में इसको मैंने वोट तो कर रखा है, तो मुझे तो लगता है ये गेम ऑफ द ईयर जीतेगी Elden ring. तो येस, आप लोग इसको जरूर से चेकआउट कर सकते हो। One of the best story lines में कह सकते हो। बहुत सारे लोग जो सोल्स वाले जो स-, अ, जो फैन है शायद से डिसएग्री करे, बट नहीं, मैं बोलूँगा स्टोरी इसकी बहुत सही सी है, एनवायरनमेंट एंड वर्ल्ड भी बहुत अच्छा सा है। तो कोई नया बंदा है तो यहाँ से शायद से ट्राई आउट कर सकता है। बाकी जो सोल्स वाले जो मेन हार्डकोर फैंस है वो बता सकते हैं ज़्यादा अच्छी तरीके से कि जो एंट्री लेवल है वो कौन सी गेम है। मेरे हिसाब से तो Elden ring एक, एक अच्छी एंट्री लेवल गेम है। नेक्स्ट गेम की बात करूँ तो यह एक और मेरी one of the favourite games में से एक है, Forza horizon 5। अगर आप लोगों को वही Forza horizon 4 जैसी कोई गेम चाहिए विद लेटेस्ट ग्राफिक्स और बढ़िया थोड़ा कार कलेक्शन एंड ऑल और बढ़िया चेंज मैप, मैक्सिको के ऊपर ये गेम सेट है। Forza horizon 5 लेटेस्ट गेम है, इसलिए इसकी थोड़ी सी प्राइस ज़्यादा है, ओनली 35% ऑफ के ऊपर है ये, two thousand two hundred सेवेंटी फोर रुपीज़ की आपको ये गेम देखने को मिलेगी। बट इसका अपडेट अपडेट भी आ चुका है, कुछ नए डीएलसीज आ रहे हैं जो कि आपको प्रीमियम एडिशन में देखने को मिलेगा। तो येस, आप या तो स्टैंडर्ड एडिशन की तरफ जाना या तो आप प्रीमियम एडिशन की तरफ जाना, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट गेम के ऊपर बात कर लेते हैं, ये है आपकी साइबर पंक। साइबर पंक आपको पता होगा लास्ट ईयर जब ये आई थी, two thousand twenty, two thousand twenty में आई थी ये गेम, टेंथ दिसंबर 2020 में आई थी। आप लोगों को पता है कि ये कितना बगी गेम था उस समय, बट अभी इस गेम को बहुत ही ज़्यादा फिक्स कर दिया है। इसलिए मैंने इसको लेबर ऑफ लव में भी वोट दिया है, क्योंकि इसके ऊपर काम किया है कंपनी ने, तो इसको बहुत ज़्यादा फिक्स कर लिया है। अगर आपको कोई मैकेनिकल गेम चाहिए, साइबर पंक वाली गेम चाहिए, तो ये एक बढ़िया ओपन वर्ल्ड आरपीजी गेम है साईफाई के साथ, जो कि आपको बढ़िया लगेगी। मुझे नहीं लगता कि ये गेम भी कभी भी, ये सारी गेम जो भी अभी तक मैंने बोला, ये सारी गेम्स कभी भी एपिक गेम स्टोर के ऊपर free में नहीं आएगी, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। तो ये गेम आपको पड़ रही है अभी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ की फिफ्टी परसेंट ऑफ के साथ, तो आप लोग इसके साथ भी जा सकते हो। एंड जो नेक्स्ट गेम की अगर मैं बात करूँ, नेक्स्ट दोनों गेम्स आपकी प्लेस्टेशन की गेम है। पहली गेम के बारे बात कर लेते हैं जो कि है Spiderman माइल्स मोरालेस। ये अभी थोड़ी सी रिसेंट टाइम की गेम्स है ये, मतलब पीसी के ऊपर नहीं, प्लेस्टेशन के ऊपर भी रिसेंट टाइम की गेम है Spiderman Miles Morales. Two thousand four hundred seventy four rupees की ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ का ही डिस्काउंट है सिर्फ और सिर्फ। तो येस, आप लोग इसकी तरफ भी जा सकते हो अगर आपको कोई सुपर हीरो एक्शन गेम चाहिए थी ओपन वर्ल्ड के साथ, तो ये आपकी एक गेम हो सकती है। नेक्स्ट गेम भी आपकी गॉड ऑफ वॉर है। गॉड ऑफ वॉर का नया वर्जन आपका पी एस फाइव के ऊपर आ चुका है, बट आप पी एस सी में अभी तक नहीं खेल सकते उसको। बट यस, अगर आपको पुरानी गेम खेलनी थी तो फोर्टी परसेंट के ऊपर आपको मिल जाएगी, one thousand nine hundred seventy nine rupees की आपको ये गेम देखने को मिल जाएगी। प्लेस्टेशन की और भी बहुत सारी गेम्स है पीसी के ऊपर, बट मैं अभी, अभी के लिए सिर्फ यही दो गेम्स रिकमेंड कर रहा हूँ। और इन, इस, इन गेम्स के ऊपर आप लोग बोलोगे यार ये तो सारी गेम्स हमने खेल रखी हैं, तो यस, आपने सारी गेम्स नहीं खेल रखी होगी, कुछ एक दो नहीं खेल रखी होगी, या बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी गेम्स नहीं खेल रखी होगी। तो मैं तो रिकमेंड कर रहा हूँ कि आपको जो भी आपके बजट में बढ़िया गेम लग रही है तो आप उनको बाय करके खेल सकते हो। steam की विंटर सेल हो गया, एपिक की हॉलीडे सेल हो गया, कूपन मिल रहा है, बढ़िया सेल चल रही है, आप कहीं से भी आप गेम्स ले सकते हो। एंड मैंने बहुत सारी गेम्स को मिस आउट कर दिया है। I know मैं बहुत सारी गेम्स को एक छोटी सी वीडियो, ऐसे लंबी वीडियो हो गई होगी ये, बट हाँ, इस वीडियो, इस छोटी सी वीडियो में मैं आधे घंटे की या दो घंटे की वीडियो मैं इसको नहीं बना सकता, सारी गेम्स को कवर करना थोड़ा मुश्किल है। तो बस ये वाली वीडियो यहीं तक थी। वीडियो आपको कैसी लगी, कुछ भी फीडबैक देना कमेंट में जरूर से यूज कर लेना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को जरूर से आप लाइक भी कर सकते हो। आप सभी लोगों को हैप्पी न्यू ईयर। मुझे नहीं लगता कि एपिक गेम स्टोर इनमें से कोई भी गेम आपको free में देने वाला है। अगर आप लोग इनमें से कोई भी गेम बाय करेंगे तो आप सेफर साइड में ही हो। तो बस ये वाली वीडियो यहीं तक थी। Thanks for watching this video, take care, bye bye, sayonara. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।